Welcome to gyanocean। आज के इस वीडियो में हम for loop का एक और एग्जांपल देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि for loop किस तरीके से काम करता है। सो गाइस, for loop के इस एग्जांपल में हम चाहेंगे कि एक टेबल प्रिंट किया जाए। जैसे कि आपने देखा था कि हम बचपन में ये टेबल की टेबल लिखा करते थे, two into one equal to equal to two, और and this is how I want to write a macro जो कि पूरा का पूरा टू का टेबल लिख दे। और इस तरीके से मैं यहाँ पर एक टू का टेबल लिखना चाहता हूँ। सो, देखते हैं कि ये किस तरीके से पॉसिबल है। Let us go to our Visual Basic editor और यहाँ पर मैं एक नया मॉड्यूल इंसर्ट कर रहा हूँ और इसका नाम दे देते हैं for loop table, और मैं ये यहाँ पर लिखता हूँ sub for loop table. So guys, सबसे पहले हम डिक्लेयर करते हैं variables, dim i as integer, dim t as integer, because t stands for table. जिस भी नंबर का हम टेबल चाहते हैं वो हम t में स्टोर करेंगे और i हमारा इंक्रीमेंट होगा काउंटर, जैसे कि i one होगा, फिर टू, फिर थ्री, और t के अंदर हमारा टेबल की वैल्यू स्टोर होगी। अगर हमें टू का टेबल चाहिए या थ्री का टेबल चाहिए तो इसलिए मैंने यहाँ पर दो वेरिएबल लिए हैं, जैसे for i equal to one to ten, क्योंकि हमारा जो टेबल है वो हमेशा मैक्सिमम दस तक ही जाता है, जो भी हम टेबल लेते हैं, तो मैंने टेन तक लिया है। और अब यहाँ पर हम डिस्प्ले कराते हैं cells i comma one, means first cell में हम क्या डिस्प्ले कराना चाहते हैं, हम डिस्प्ले कराना चाहते हैं टू इस टू वन जैसे टेबल, मींस टेबल की वैल्यू आनी चाहिए सबसे पहले। तो t के अंदर हमने यहाँ पर डाला टू, मींस हमें टू का टेबल प्रिंट कराना है। नेक्स्ट हमें क्या चाहिए था, नेक्स्ट हमें चाहिए था वैल्यू, जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि हमें इजी रहे। मुझे आउटपुट चाहिए ये, मुझे ये आउटपुट चाहिए two into one equal to two, I want this output. और यहाँ पर मैं फॉर्मूला लगाना चाहता हूँ this into this, so that जब मैं इसे कॉपी करूँ लाइक that तो ये इस तरीके का एक टेबल होना चाहिए। और ये A2 into C two two. अच्छा, यहाँ पर हमें काउंट बढ़ाना है वन के बाद टू, और this is how I want. So ये मेरा टारगेट है और मैं यहाँ पर इसे अवेल करना चाहता हूँ। तो अब मुझे सेकंड कॉलम में प्रिंट करना है इनटू, मैंने यहाँ पर लिख दिया इनटू। थर्ड कॉलम में मुझे क्या चाहिए, मैं यहाँ थर्ड थर्ड लिख देता हूँ। थर्ड में मेरे को चाहिए काउंटर, जो कि है थर्ड कॉलम में वन टू टेन काउंटर प्रिंट करना है, और काउंटर हमारा स्टोर है आई के अंदर, क्योंकि हमने यहाँ बोला है I equal to one to ten, तो मैंने यहाँ लिख दिया आई। और फोर्थ कॉलम में हमें चाहिए इक्वल टू, और फोर्थ कॉलम में मैंने यहाँ लिख दिया इक्वल टू, और यहाँ पर फोर्थ कॉलम मैंने मेंशन कर दिया। और फाइव कॉलम के अंदर हमें चाहिए आई की वैल्यू, जो हमने यहाँ फॉर्मूला लगाया था, और फॉर्मूला क्या लगाया था कि t into आई मीन्स जो भी वैल्यू टू में t में स्टोर है और i में स्टोर है उससे मल्टीप्लाई कर दिया हमने, तो वही हम यहाँ करते हैं t into I. So guys, इसे रन करके देखते हैं। मैं पहले इसे डिलीट कर देता हूँ क्योंकि अब हम मैक्रो को रन करके सेम आउटपुट अवेल करना चाहते हैं। तो F8 की प्रेस कर रहा हूँ मैं, और फर्स्ट रो एग्जीक्यूट हुई। ये है फर्स्ट सेल में हमारी वैल्यू है t, t means two, t की वैल्यू यहाँ पर फिक्स रहेगी, और यहाँ पर सेकंड कॉलम में आ गया है मल्टीप्लाई का साइन, थर्ड कॉलम में है i की वैल्यू, फोर्थ में इक्वल टू, और यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो गया t और i फिफ्थ कॉलम में, और next i means two. So guys मैं इसे रन कर रहा हूँ, F5 कर रहा हूँ। सो आप देख सकते हैं ये टू का टेबल आ गया। So guys if you want किसी और करेक्टर का table, you just need to change over here. Like अगर आपको थर्ड का टेबल चाहिए तो आप थ्री प्रेस कर दीजिए और अपना मैक्रो आप रन कर सकते हैं। ये देखिए आप थ्री का टेबल आ गया। अगर आप यहाँ पर फाइव का टेबल देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर फाइव लिखिए और जस्ट यहाँ पर क्लिक करिए, आपको फाइव का टेबल मिल गया। ये देखिए हंड्रेड फिफ्टीन का टेबल और ये है five. So this is how it works. So guys, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। If you like this video please subscribe our channel gyanocean dot com. Thank you.